एक बार फिर भारतीय टीम पूरे टूनामेंट में सांदार प्रदर्शन करने के बाद भी किताब जीतने से चूक गए 2023 वन्डे वल्लकप की तरह 2024 अंडर 19 विसकप में भी टीम इंडिया पूरे टूनामेंट में अजह रही लेकिन फाइनल में जीत नहीं सकी हालकि इस बार भारत को चोट एक अपने ने दी है दरसल अंडर 19 वल्लकप में टीम इंडिया की हार की सबसे बड़ी बज़ा एक भारतीय बना इस भारते का नाम है हर्जस सेंग हर्जस सेंग पूरे विश्यकप के दौरान बल्ले से कोई कमाल नहीं कर सके फाइनल से पहले छे मैचों में हर्जस सेंग के नाम सिर्फ उननचास रन थे लेकिन ऑस्टेलियाई मैनेजमेंट को उन पर पूरा भरोसा था फाइनल में भी कप्तान और मैनेजमेंट ने उन्हें प्लेइंग 11 में सामिल किया इस बार हर्जस सेंग ने ऑस्टेलियाई खेमे को तो निरास नहीं किया लेकिन भारत के चैंपियन बनने के सपने को तोड़ दिया 23 अवर में सोके भीतर कंगारूं के जब 3 विकेट गिरे तो ऐसा लगने लगा था कि मानो अब उस्टेलियाई टीम 200 तक भी नहीं पहुचवाएगी लेकिन फिर भारते मूल के हर्जस सेंग का बल्ला चला हर्जस सेंग ने 3 चोके और 3 चकों की बदोलत 55 रनों की महत्पूर पारी खेली हर्जस सेंग की इस पारी ने ही उस्टेलिया की जीत की नीव रखी एक जोग समाल रखा और रियान हेक्स के साथ 4 विकेट के लिए 66 की अहम सांजेदारी भी की हर्जस सेंग जब पवेलियन लोटे तो टीम का स्कोर 200 की करीब कर गए थे हर्जस के अर्द सेंग की बदौलत आउस्टेलिया ने 50 आवर में 7 विकेट और 253 रणों का स्कोर खड़ा कर दिया